दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ujjwal Sansar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम B.sc Agriculture 1st semester के एक टॉपिक Vision of Life जो आपका है human values and ethics, जो कि आपका एक्सटेंशन का कोर्स है। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Vision of Life के बारे में चर्चा करने वाले हैं, यानी जीवन की दृष्टि क्या है इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, उम्मीद कर रहे होंगे कि आपको Human Values and Ethics का जो कोर्स है, जो, जो भी क्लासेस आप लोगों को प्रोवाइड की जा रही हैं, आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप हमारे इस चैनल पर कमेंट करके पूछ सकते हैं वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में। तो जीवन की दृष्टि, तो किसी एक की दृष्टि में पर कैसा जीना चाहिए, इसके लिए कोई आधिकारिक रूप से सिद्धांतों का सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता है। कुछ उदाहरण, सामान्यतः अधिकतर सामान्य लोग भौतिक संपदा को ही उत्तम मानते हैं, अधिक से अधिक संपत्ति व वैभव जमीन प्राप्त करना चाहते हैं। तो सारी चीज़ें आपको समझाते हैं कि जीवन की दृष्टि क्या होनी चाहिए, जीवन में अपना जो देख रेख है, जो आपकी दृष्टि है, उसे कैसी रखनी चाहिए। तो कुछ लोगों के लिए क्या इसका कोई प्रमाणिक, इसका कोई लिखित चीज़ें नहीं है, इसका कोई डिफिनेशन नहीं है कि जीवन की दृष्टि क्या होनी चाहिए। बट जीवन का जो दृष्टि है वह कैसा होना चाहिए। कुछ लोग इसे मानते हैं कि हमें जो भौतिक सुख है, भौतिक संपन्न है, अगर वो मिल जाएगा तो हम क्या होंगे, बहुत खुश होंगे। बहुत सारे बहुत संपत्ति चाहते हैं, बहुत सारी ज़मीन मानते हैं। तो बहुत सारे लोगों का अलग-अलग जीवन की एक दृष्टि होती है। इस लाइन में यही सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला है, एक के लिए जीवन संघर्ष है तथा दूसरे के लिए चुनौती। अब किसी के लिए जीवन संघर्ष, जीवन तो सबके लिए संघर्ष है, जीवन सबके लिए चुनौती है। तो वही कहा जा रहा है कि जीवन एक के लिए संघर्ष है, दूसरे के लिए चुनौती है, यूँ तीसरे के लिए सामान्य जीवन प्रयास है, चौथे के लिए जीवन आनंद है। एक को संग्रह में आनंद है बहुसंख्या में, दूसरे को त्याग में सुख है, एक को ज्ञान में रुचि है, दूसरे को अज्ञान में से मोह है, एक को दूसरे की भलाई करने की पड़ी है जैसे मदर टेरेसा, और दूसरे को हत्या कर, करने में पुण्य दिखता है जैसे आतंकवादी। तो सबका कहा जा रहा है ना कि यहाँ पे सबका जो जीवन को देखने का जो एक नज़र है, जो नज़रिया है, वह अलग-अलग है। जैसे किसी के लिए जीवन संघर्ष है, किसी के लिए चुनौती है, किसी के लिए कैसा है सामान्य जीवन है, किसी के लिए जीवन आनंद है, किसी के लिए जीवन त्याग है, किसी को ज्ञान पढ़ने लिख, किसी के लिए जीवन चुनौती है तो किसी के लिए जीवन कैसा है, अज्ञान मोह है, किसी को दूसरे की भलाई पड़ी है जैसे मदर टेरेसा जो कि दू-, दूसरों की भलाई करती थी, और किसी को किसी को, अ, को हत्या करने में पुण्य देखता है जैसे आतंकवादी। तो सब लोगों को आप लोग देख पा रहे हो कि जीवन में जीवन को देखने का जो नज़रिया है सबका कैसा है, अलग-अलग है।
अब बात करते हैं कि जीवन को देखने की जो नई दृष्टि है, मतलब नई जीवन दृष्टि को विकसित कैसे करें। आपको हम पहले बताएं कि इसका कोई डिफिनेशन वगैरह नहीं है, बस आपको समझना है और जाके आपको कॉपी ही भर के आना है इसमें। तो सारी चीज़ें आपको उम्मीद करते हैं अच्छे से समझ में आ रही होंगी। हर इंसान की चाहत, हर इंसान की चाहत होती है सफल और सार्थक जीवन, आनंद और खुशी भरा जीवन। प्रकृति में आनंद सर्वत्र बिखरा पड़ा है, पर उसे हम समेटने समेटने वाला जो मन चाहिए वह मन हमारे पास नहीं है। तो आप लोग यहाँ पे समझ पा रहे होंगे कि ये पंक्ति के माध्यम से क्या कहना चाह रहा है कि इस प्रकृति में सब इंसान की अलग-अलग चाहत होती है, भाई सबको सफल बनना है, सबको आनंद चाहिए, लेकिन जो आनंद है हमारे चारों तरफ कैसा है, बिखरा पड़ा हुआ है, बट हमें सब समेटने का उस हमारे पास टाइम नहीं है। भगवान ने हमारे आनंद के लिए, हमारे जीवन में को खुशहाल बनाने के लिए प्रकृति की रचना की है। हमें खुश करने के लिए इस प्रकृति के भगवान क्या किया है, रचना की है। प्रकृति दोनों हाथ फैलाकर हमें खुशियाँ ही खुशियाँ देना चाहती है। ये जो नेचर है या जो प्रकृति है, हमें दोनों हाथ फैलाकर क्या चाहती है, खुशियाँ ही खुशियाँ देना चाहती है। लेकिन हम उन खुशियों को बटोर नहीं पाते हैं। झोली में आई खुशियाँ और आनंद हमारी कुछ कमजोरियों के कारण, मानसिक दुर्बलताओं के कारण लौट लौट जाती हैं। दोस्तों समझ में आपको सारी चीज़ें आ रही हों तो वीडियो अभी को जस्ट लाइक कर दीजिए। और हम हर समय चिंता करते हुए तनाव में ही जीना हमारी नियति बना रहता है, डॉक्टर ने कहा। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आदमी का जो मा, मानसिक है, जो Vision of Life है, कैसे बदलता है। देखिए डॉक्टर ने जब कहा, डॉक्टर ने कहा, इसलिए हम पार्क में क्या करते हैं, टहलने चले जाते हैं, किसी तरह तीन से चार चक्कर पूरे हो जाएं तो वहाँ से छुट्टी मिल जाती है। एक मन में दबाव रहता है यार दो से तीन चक्कर इस ग्राउंड के लगा लें तो जल्दी से हमें क्या छुट्टी मिल जाएगी, घर चले जाएंगे। क्या अभी पार्क के सौंदर्य को निहारा है? क्या आपने कभी इस पार्क के सौंदर्य को निहारा है जिस पार्क में आप रनिंग के लिए घूमने जा रहे हैं? प्राकृतिक की छाट पर विचार की किया है? पेड़ पौधे फूल पत्तियां सब आपसे मिलने के लिए बेचैन हैं, आपसे मीठी बातें करना चाहती हैं, लेकिन आपके पास तो फुर्सत ही नहीं है उनसे बातें करने की। वे तो आपको तनाव मुक्त कर करके आनंद प्रदान आनंद प्रदान करने के लिए आतुर और बेचैन बैठे हैं। तो उसके बाद क्या है, वस्तुतः बहुत अधिक धन दौलत शोहरत और बड़ी बड़ी उपलब्धियां ही जीवन का सार्थक सार्थकता सफलता नहीं मानी जा सकती हैं और ना ही उसमें आनंद मिलता है। अपितु रोज़मर्रा की छोटी छोटी चीज़ों से और घटनाओं से आनंद को पाया जा सकता है। लोग अक्सर अपने सुखद वर्तमान को दांव पर लगाकर भविष्य की सुख और आनंद की कामना की प्रतीक्षा करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो वर्तमान में बहुत मेहनत करते हैं अपने भविष्य में सुख पाने के लिए। तो वही कहा जा रहा है, सोचते हैं कि आज कष्ट पालें, आज जो है कष्ट पालें तो कल क्या कहेंगे, कल सुखी रहेंगे। या तो स्वयं के साथ।
परासर अन्याय करना, यहाँ पे सरासर सरासर अन्याय कर, करना हुआ करते हैं, क्योंकि जब इस प्रकार से हम करते हैं तो अपने साथ क्या करते हैं हम लोग, अन्याय करते हैं। सरासर क्या करते हैं, अन्याय करते हैं। वर्तमान में जीना ही सार्थक है, बुद्धिमत्ता पूर्ण है। यदि वर्तमान अच्छा और सुखद है तो आने वाला कल भी अच्छा और सुखद ही होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने दिमाग में बैठानी है कि ऐसे हैं, ऐसे कुछ जीवन को ऐसे देखना चाहिए। यही सारी चीज़ें बताया जा रहा है। ज़िंदगी को एक ढर्रे में नहीं बल्कि स्वतंत्रता पहचान के साथ जीना चाहिए। जब जब तक ज़िंदगी है जिंदा दिली के साथ जीना जरूरी है। बिना उत्साह के ज़िंदगी मौत से पहले मर जाने के समान है। उत्साह और इच्छा व्यक्ति को सुधार से साधारण की ओर ले जाती हैं। जिस तरह आप सिर्फ एक डिग्री में एक डिग्री के फ़र्क से जो पानी होता है भाप बन के उड़ उड़ जाता है और भाप बड़े बड़े इंजन को खींचता पाता है, उसी तरह उत्साह हमारी ज़िंदगी के लिए काम का, काम करता है। अगर आपके जीवन में उत्साह नहीं है तो आपका जो जीवन है वह बेकार है। जैसे एक निन्यानवे डिग्री में आपका पता है कि पानी का जब होता है उसको जब हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो यह जो पानी होता है कैसा वाष्प बन के उड़ जाता है और उसी वाष्प के द्वारा बड़ी बड़ी गाड़ियों को क्या किया जा सकता है, चलाया जाता है। तो उसी प्रकार से जो व्यक्ति होता है कि अगर उसके पास कोई भी उत्साह नहीं है तो वह मृत व्यक्ति के समान है, ठीक है। उसी उस उत्साह से व्यक्ति को सकारात्मक जीवन दृष्टि प्राप्त होती है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो सारी चीज़ें बताई जा रही हैं ये जीवन को देखने का यहाँ पे बताया पहला है ना, जीवन की दृष्टि, यानी जीवन को कैसे देखना है, जीवन को किस तरीके से देखें, वो भी इस टॉपिक में आपको जानना है। तो बहुत सारे मेथड्स आपको बताएं कि जीवन को कैसे देखना है, कैसे समझना है। तो एक बार फिर से आपको कहते हैं कि हमारे इस चैनल पर B.sc Agriculture 1st semester से लेकर B.sc Agriculture 8th semester तक की सारी चीज़ें फ्री में अपलोडेड हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जाके वहाँ से देख सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।